हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग double jeopardy के सिद्धांत को समझ। जियोपार्डी का सिद्धांत एक मूलभूत अधिकार है, फंडामेंटल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है तथा इसका प्रावधान constitution of India के अनुच्छेद 20 के क्लॉज 2 में दी गई है। इसके अनुसार no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once. इसका यदि हम लोग विश्लेषण करें तो इसको लागू होने के लिए निम्नलिखित तत्व की मौजूदगी एक साथ होनी चाहिए। पहला कि किसी व्यक्ति का prosecution यानी अभियोजन और punishment किया गया है। दूसरा कि यह जो punishment किया गया है यह उसे किसी अपराध के कारित करने के लिए किया गया है। और तीसरा कि उसी व्यक्ति को उसी अपराध के लिए फिर से यानी more than once यानी दोबारे दोबारा से उसको प्रोसिक्यूटेड किया जाना है तथा पनिश्ड किया जाना है। तो अब इसमें फ्रेंड्स यदि हम लोग ध्यान दें तो तीन शब्द जो है प्रोसिक्यूटेड, पनिश्ड एंड offence, ये ध्यान देने योग्य हैं। offence का अर्थ क्या होता है? तो offence का अर्थ यह होता है कि कोई भी ऐसा कार्य जो कानून द्वारा दंडनीय घोषित किया गया हो। तो यह तो हो गया offence की परिभाषा या offence का अर्थ। अब अपराध वही है, यानी सेम अपराध, सेम offence का मतलब क्या होता है कि ऑफेंसेस मस्ट बी आइडेंटिकल, यानी वही अपराध है, यानी समान अपराध है। तो इसको हम लोग कैसे निर्णय करेंगे? इसको निर्णय करने के लिए हमें आरोप क्या लगा है यह देखने की आवश्यकता नहीं है। जो अपराध का आरोप लगा है उस दोनों अपराध के इंग्रेडिएंट्स यानी जो तत्व हैं आइडेंटिकल हैं, समान हैं या नहीं, यही टेस्ट है। तो यदि आइडेंटिकल है तब तो सेम offence है, यदि आइडेंटिकल नहीं है तो सेम offence नहीं माने जाएंगे। अब इसके बाद जो है शब्द prosecution, प्रोसिक्यूटेड। प्रोसिक्यूटेड का मतलब होता है, अर्थ होता है कि किसी सक्षम न्यायालय के समक्ष किसी व्यक्ति का अभियोजन किया जाए, अभियोजन यानी ट्रायल विचारण किया जाए। तो इसका जब चार्ज बनता है किसी भी अपराध के विचारण के लिए पहले उस व्यक्ति के विरुद्ध चार्ज बनाया जाता है और चार्ज बनने के साथ ही ट्रायल शुरू होते हैं। तो उसमें दोनों पक्षों का एविडेंस तथा बहस होता है। तो एक तो prosecution होगा और दूसरा उसके बाद पनिश्ड किया गया, उसको दंडित भी किया गया। अब उसको उस अपराध का दंड मिला और उस दंड के बाद उसी व्यक्ति के विरुद्ध पुनः उसी अपराध के लिए उसे फिर से prosecution और पनिश्ड किया जाना है, तब यह जाकर लागू होगा double jeopardy का सिद्धांत। तो अब इसमें एक और बात है कि यदि किसी व्यक्ति की सजा निम्न न्यायालय द्वारा कर दी गई है और उसका अपील किया जाता है तो अपील जो है वो मूलतः prosecution का ही कंटिन्यूएंस है, prosecution का ही पार्ट है या prosecution की ही जारी वाला हिस्सा है, तो भी यह प्रावधान नहीं लगेगा। यदि किसी व्यक्ति को चार्ज बनने के समय ही इनवैलिड सैंक्शन के आधार पर उन्मोचित किया जाए यानी डिस्चार्ज कर दिया जाए, तब भी यह सिद्धांत नहीं लागू होगा। तो यह सिद्धांत को लागू होने के लिए कंडीशन हम लोग देख चुके हैं और प्रत्येक केस के क्या तथ्य और परिस्थितियाँ हैं उस पर निर्भर होते हैं किसी प्रावधान के लागू होना या ना होना। यह करता क्या है? double jeopardy का जो सिद्धांत है वह किसी व्यक्ति को एक प्रोटेक्शन देता है कि उसे एक ही अपराध के लिए दोबारा सजा नहीं किया जाए और जो व्यक्ति इसका लाभ लेना चाहता है वह इसे प्रमाणित करेगा, वह इन तथ्यों इन तत्वों को प्रमाणित करेगा, साबित करेगा। इसी से संबंधित एक प्रावधान है सीआरपीसी की सेक्शन तीन सौ, थ्री हंड्रेड, उसमें भी संभव लगभग लगभग यही प्रावधान है, बल्कि इससे विस्तृत प्रावधान सीआरपीसी की धारा 300 में है। सीआरपीसी की धारा 300 जो है वो आउट्रे फोइस एक्विट तथा आउट्रे फोइस कन्विक्ट दोनों ही सिद्धांत पर लागू है, जबकि double jeopardy का सिद्धांत आउट्रे फोइस कन्विक्ट के सिद्धांत पर लागू है। यानी बीस दो संविधान के अनुच्छेद बीस दो का लाभ लेने के लिए conviction और punishment मस्ट होना चाहिए, जबकि सेक्शन 300 कहता है सीआरपीसी का कि उसमें acquittal यदि अक्यूज का हो गया तब भी उसका लाभ उसे मिलेगा। तो हम लोग सीआरपीसी की धारा 300 के लिए एक अलग से वीडियो बनाएँगे, वो बड़ा सेक्शन है। और इसी से संबंधित एक प्रावधान सिविल केसेस में भी लागू होता है, वह है resjudicata का सिद्धांत, जो सीपीसी की धारा 11 में दी गई है। इसके लिए भी हम लोग अलग से एक वीडियो बनाएँगे। तो मेरा एक यह छोटा सा प्रयास था इसके मूल बातों को समझने का, जो अनुच्छेद बीस दो का है उसको मूल बातों को समझने का, ताकि इसके समझ कंप्लीट हो जाए, स्पष्ट हो जाए, तो हम लोग इस पर एडवांस लेक्चर बनाएं। और इससे संबंधित कोई सवाल आपके पास हो, कोई जिज्ञासा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।